तो हेलो गाइस, टुडे आज हम एक चैप्टर करने वाले हैं जिसका नाम है द बेगर। इस स्टोरी में हम एक भिखारी की स्टोरी पढ़ने वाले हैं और इस चैप्टर को एंटोन चेखोव जी ने लिखा है। सो स्टार्ट करने से पहले best of luck for your exams guys. आपको काम रहना है, अपना बेस्ट देना है अपने एग्जाम्स के लिए, ठीक है। आपका एकदम ब्राइट फ्यूचर है, I know. देखो आपको लाइक है मेहनत करनी है आपको अपने ब्राइट फ्यूचर के लिए, बट don't take इतना स्ट्रेस कि आप अपनी पर्सनल लाइफ, मेंटल हेल्थ सब बिगाड़ दो। काम रहो, अपना बेस्ट दो, कैरी ऑन, ठीक है। सो सबसे पहले सर्गी और भिखारी, इसमें हमारे पास तीन कैरेक्टर्स हैं। सर्गी, बेगर, हमने भिखारी बोला है जो कि, और एक है ओल्गा जो कि आगे आएगी। तो सर्गी और भिखारी मिलते कैसे हैं? एक दिन क्या हुआ, वो रोड पे सर्गी अपनी चल रही थी, ठीक है, उसको मिलता है बेगर, मतलब ऐसे टकरा है और बेगर बोला भाई please give me some food, I don't have anything to eat, please give me some food. वो इतना गुस्सा हो गया था, वो मतलब गुस्सा हो गया था, मतलब वो पिटी इसको बोल रहा था कि भाई मेरे पे दया करो, मैं इतने देर से भीख मांग रहा हूँ, मेरे को खाने के लिए कुछ नहीं मिला। वो ऐसे भीख मांग रहा था, ठीक है। वो बोला कि उसके पास खाने के लिए कुछ नहीं है भाई, मैं मतलब आठ साल से स्कूल में एक टीचर था, बट मेरे को निकाल दिया गया। बेगर की हालत कैसी थी, मतलब बहुत फटीचर कपड़े थे उसके, उसके पूरे जो आईज थी उस पर रेड रेड पूरी रेड स्पॉट्स थे, उसका एक शूज बड़ा था, एक शूज छोटा था, उसकी डल और ड्रंकन आईज थी, पियक्कड़ था साला। सर्गी को लगा बेगर था कहीं देखा हुआ। सर्गी बेगर को ऐसे रिकॉग्नाइज कर दिया, I have seen you somewhere. So फिर एक बार ऐसे रिकॉग्नाइज करके बोले, ए मैं तेरे को सवोदय स्ट्रीट पे देखा था, तू तब बोल रहा था कि तू एक स्टूडेंट है, अभी तू बोल रहा है एक टीचर है, पागल दिखती हूँ मैं, हैं बता तू क्या है, स्टूडेंट है टीचर है क्या है? ज्यादा अगर तू झूठ वह भी बोले मैं पुलिस को लाके तेरे को ऐसे जेल में डलवा दूंगी। फिर बेगर ने डर के ट्रुथ बता दिया कि ना मैं स्टूडेंट हूँ ना मैं टीचर हूँ, मेरे को रशियन कॉयर में मैं एक music like musical instruments play करता था, बट मैं निकाल दिया because of my habit of drunkenness. वो मतलब काम मांग रहा था बट उसको कहीं मिल नहीं रहा था, क्योंकि वो मतलब उसकी ड्रंकन आइज थी, डल आइज थी, कौन उसको काम देगा, कौन उसको काम पे रखेगा। फिर बेगर ने बोला आप मेरे को काम दे सकते हैं तो दे दीजिए ना प्लीज़। सर्गी ने बोला मेरे घर पे तू वोट काटेगा प्लीज़। फिर बेगर को तो एग्री करना पड़ा, बेगर तो भीख मांगने में राजी था बट उसको एग्री करना पड़ा due to the feeling of guilt, उसको एग्री करना पड़ा। बेगर को मतलब क्या हुआ, ओल्गा करके एक थी, वो उसको ले गई शेड पे ताकि वो वहाँ पे वुड काटेगा, उसको वहाँ पे अपनी वुड काटना था।
बेगर जब काम चालू कर रहा था ना, ओल्गा ने उसको दिया एक एग्स दी काटने के लिए, बट उसके जो हालात थे इतना ड्रंकन था वो वुड काट नहीं पा रहा था। मतलब बिलेट ही गिर गई इतना, मतलब क्या हुआ था वो जब ऐसे काट रहा था ना, वो मतलब उसका जो आंखें थी वो मतलब वहीं फोकस कर ही नहीं पा रही थी, उसका ध्यान भटक के जा रही है, भटकते जा रहा था। बट उसका फिर क्या हुआ, ऐसे वो मार रहा था मार रहा था, बट एक टाइम पे बिलेट ही गिर गया, एक्स ही गिर गई और उसकी जो आईज थी वो ड्रंकन थी, स्पॉइल्ड मैन था वो एकदम। उसको ठंडी में काम करना था और उसको उसके लिए गंदा फील होना चालू होने लग गया था। भिखारी को एकदम भाई अचानक से पैसे ही चांदी चांदी आने लग गई थी, पैसा ही पैसा, उसको बहुत सारे काम मिलना चालू हो गए थे। सरगी सरगी बेखर, बेगर के लिए काम ढूंढा उसने, ए, एक महीने उससे मतलब काम करा है, भाई ये वुड काट दे एक महीना। सेकंड महीने उससे स्नो शवल करवाई, क्यों वहाँ पे बाहर जो होता है ना वहाँ पे बहुत सारी ठंड होती है, स्नो भी गिरती है, तो उसको मतलब स्नो ऐसे ऐसे चॉप करवाई। फिर फिर उसको तीसरे महीने उसको अपनी डस्ट और निकालनी थी मैट्रेस से। चौथे दिन, चौथे महीने भाई यही निकल लिया सरगी, सरगी को शिफ्ट होना पड़ गया गलती से। तो फिर बेगर ने उसकी फर्नीचर और ये सब पैक करने में उसकी हेल्प की। लशकॉफ आया है कोई बंदा। अब भाई ये लशकॉफ कौन है? लशकॉफ बेगर का ही नाम है जो कि इस स्टोरी में आगे रिवील किया गया है। लशकॉफ को एक नई एम्प्लॉयमेंट एकदम मिली। सरगी सरगी मतलब बोल, सरगी ने उसको बेगर को बोला, लशकॉफ को बोला कि तेरे को क्या करना है। देख कुछ स्टूडेंट्स होते हैं, कुछ बंदर होते हैं जो काम नहीं करते हैं, अपना लिखने का बहुत आलसी होता है, तो तेरे को क्या करना है, कुछ कॉपिंग का वर्क करना है, कुछ लिखना है तेरे को, भाई ये सब ये सब लिख दियो और तो पैसे दे देंगे। सरगी तो हैप्पी था, क्यों सरगी तो हैप्पी हो गया क्योंकि इस जो भिखारी बंदा था उसको इसने राइट पार्ट पे डाल के ये अपना शिफ्ट हो गया। सरगी और लशकॉफ मिलते हैं फिर दो साल बाद। दो साल निकल गए भाई, पता नहीं। अभी पता है मैं जब तेरह साल का था तब मैं था बाहर कहीं कोलकाता में रहता था, अभी पंद्रह साल का हूँ सूरत में। क्या चेंज है भाई? कुछ चेंज नहीं आया मेरी लाइफ में। नहीं मतलब बहुत कुछ चेंजेस आए, बट ठीक है, ये सब ये सब बाद में अपनी क्यू एन ए वीडियो में करेंगे, ठीक है। दो साल बाद क्या हुआ, सरगी और ये जो बेगर था ये एकदम ये एक थिएटर की टिकट में से खड़े थे, मतलब वो सीट अपनी सीट के लिए ले रहा था सरगी, और फिर सरगी ने नोटिस किया, हम्म, ये छोटा मैन, मतलब लिटिल मैन था, वो छोटा सा मैन था, उसको देखा देखा लग रहा है भाई ये तो, let's see ये कोई देखा देखा है, तो इससे ऐसे बात करने का ट्राई किया। तो उसने बोला, उसके कर्ली हेयर्स थे, फर थे, उसकी सिल्क स्किन मतलब एक कैप होती है वैसी कैप थी उसकी। और फिर उसने बोला, I know you, I know you, you are the beggar no. भाई इंग्लिश मेरी इतनी अच्छी है यार। I know you, मैंने तेरे को तो काम दिया था ना, तेरे को मैंने दो सौ, मैं तो कितने फाइव रूबल्स पर दे दिए थे ना। हम्म, फिर सरगी बेगर ने बोला ओ yes I met you भाई, आप ही तो हो वो जानकार। वो ऐसे रिप्लाईज ऐसे कर रहा था एक्सपेक्ट सरगी बट उसने क्या बोला, लशकॉफ ने अपनी जानकारी दी। लशकॉफ ने बोला, अभी मैं एक नोटरी हूँ, today I am a notary I am paid thirty five roubles per month. Sergei मतलब बहुत ऐसा प्लीज थी, सरगी को इतनी खुशी है, अरे मैंने मैंने I am proud of him, मैंने इसको एकदम राइट पाथ में डाला और मैं पता चला कि भाई इसके लिए क्या सही था क्या गलत था, मैंने बताया। वो एकदम ऐसा एटीट्यूड आ गया था बंदी में, बंदे में। उसने सरगी बोला, हम्म, अगर तूने अब मेरी हेल्प नहीं की होती मैं अभी भी लाइज करके ऐसे झूठ वूठ बोल के भीख मांगता रहता, लेकिन मैं सरगी और ओल्गा, अभी ओल्गा है, ओल्गा कौन है, वो जो पिछले मैंने बताया था ना, वो, वो कुक, उसको भी मैं थैंक करूँगा। अब भाई ओल्गा है क्यों, उसको थैंक क्यों कर रहा है? लशकॉफ ने सरगी को बोला कि अगर ओल्गा नहीं होती ना तो मैं, मैं मतलब कुछ नहीं हो पाता, ठीक है। वो मेरे को ओल्गा इतना डांटती थी, इतना डांटती थी, मतलब कभी-कभी क्या होता था, मेरे वो साइड में बैठ के रोती थी, मेरे को गंदे गंदे अलग-अलग नामों से बुलाती थी और मेरे लिए वो सैड हो जाती थी, और वो मेरे लिए वुड्स भी काटती थी। वो मतलब सरगी है ओल्गा वुड काटती थी, काटती थी। और उसने बोला कि मैंने, मैंने तेरे घर में एक वुड भी नहीं काटा, सब ओल्गा ने काटा। ड्यू टू ओल्गाज एक्शन, ये इतने सारे अच्छे अच्छे गंदे गंदे एक्शन की वजह से मेरा हार्ट चेंज हुआ, मैंने ड्रिंकिंग बंद कर दी और मैं ओल्गा को कभी नहीं भूलूंगा। यस, उसने मेरे को राइट पाथ में डाला और मतलब ठीक है, मैं फिर क्या हुआ, फिर अपना ये सब स्टोरी वोरी बता के वो डिपार्ट कर जाता है गैलरी में, और इसी के साथ चैप्टर खत्म। इजी सा चैप्टर था ना, मेरे हिसाब से सबसे छोटा वीडियो है मेरा। यस गाइस, आठ minute twenty two seconds. Okay, so मिलते हैं गाइस अगले वीडियो में, अगले अच्छे से लेक्चर के साथ। तब तक के लिए बाय। और, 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 और भाई सुन के जाओ कुछ, थैंक्स, ठीक है, thanks, thank you for watching this video guys. आपने मेरे को इतना अटेंशन दिया, और दिया है तो भाई ठीक है यार, ठीक है। और हमारा एम है learn with determination, succeed with dedication. अगर आपको कोई क्वेश्चन है, ये ईमेल आईडी है, ठीक है, इस ईमेल आईडी पे क्या करना है, इसको ऐसे, ये सपोज देखो मैं इसको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, इसको कॉपी करना और अपने जीमेल में डालना <laughs> और मेरे को मेल कर देना। हमारा एक व्हाट्सएप चैनल भी है जिसका लिंक जो है मैं डिस-, क्या दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो भी ज्वाइन कर लेना।